हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम lord Dalhousie के बारे में जानेंगे। lord Dalhousie इंडिया के गवर्नर जनरल थे फ्रॉम 1848 टू 1856। जैसे फ्रेंड्स आपको पता है कि 1858 में में पहली म्यूटिनी या फिर the great revolt हुआ था। फ्रेंड्स, lord Dalhousie इंडिया के यंगेस्ट गवर्नर जनरल थे। जब सेकंड एंग्लो सिख वार का का एंड हुआ था तब lord Dalhousie ने पंजाब को एनेक्स कर लिया था। lord Dalhousie ने पंजाब की एडमिनिस्ट्रेशन को काफ़ी एफिशिएंटली एफिशिएंटली रूल किया था। फ्रेंड्स, इनकी प्राथमिक शिक्षा क्राइस्ट चर्च ऑक्सफोर्ड स्कूल में हुई थी और 1847 में इन्हें गवर, governor generalship of India दे दिया गया था। उन्होंने पंजाब, बर्मा, सेंट्रल प्रोविंस और अवध को एनेक्स किया था। 1852 में उन्होंने लोअर बर्मा, जो कि आज का म्यांमार है, उसे एनेक्स किया था। लगभग आठ वर्ष में उन्होंने आठ मेजर स्टेट्स को कैप्चर किया था। एक और जो इम्पोर्टेंट फीचर जो उनके साथ एसोसिएटेड है वो वो है डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स। जैसे कि पता होगा कि इस इस time the East India Company rapidly एक प्रीडोमिनेंट पावर होता होता चला जा रहा था इंडिया में। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स ये बताता था कि according to Hindi Hindu law Hindu law के अनुसार कोई भी व्यक्ति एक सन को एडॉप्ट कर सकता है अगर उनकी अपनी मेल हेयर प्रॉपर्टी को इनहेरिट करने का कोई ना हो। झांसी, ना, नागपुर, सतारा, अवध एंड जय जयपुर, ये फाइव इम्पॉर्टेंट स्टेट्स थे जो उन्होंने कैप्चर किया था। और एक जो वर्क जो उन्होंने कंट्रीब्यूट किया था Dalhousie, वो है पीडब्ल्यूडी यानी public work works department. Dalhousie के आने से पहले public works works department military board द्वारा किया जाता था, पर उनके आने के बाद Dalhousie ने एक separate public work department create किया था।
और उन्होंने अपर गैंजेस कैनल को 1854 में कंप्लीट करवा दिया था। इस तरह पब्लिक वर्क्स, वर्क्स डिपार्टमेंट को मॉडर्नाइज कर, कर, करने के बाद उन्होंने फाउंडेशन ले कर दिया था इंजीनियरिंग सर्विसेज इन इंडिया का। तो आज जो इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्ज़ाम्स होती है उनकी क्रेडिट lord Dalhousie को भी कहीं ना कहीं जाता है। Dalhousie ने इंडिया, इंडिया छोड़ दिया था 1856 में, जब उनकी गवर्नर जनरल की पोजीशन, पोजीशन समाप्त हुई थी। दोस्तों Dalhousie एक बहुत बहुत एबल एडमिनिस्ट्रेटर थे और काफ़ी विजन, विज, एक विजनरी थे, जिनमें सोचने की क्षमता बहुत थी। इसीलिए उन्हें फादर ऑफ रेलवेज और टेलीग्राफ्स भी कहा जाता है। So who is the father of railways and telegraphs? So answer is lord Dalhousie. उन्होंने मॉडर्नाइजेशन के प्रोसेस को इंडिया में काफ़ी बढ़ा दिया था, सो, इसीलिए उन्हें मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया भी कहा जाता है। So that's all for today friends, thank you and have a nice day.